हेलो दोस्तों, किसी ने कमेंट किया था कि हमें आटे की ब्रेड चाहिए तो देखिए मैंने आटे का ब्रेड ला दिया और बना के आपके सामने और कट करके भी आपके सामने ही दिखाऊँगी। इतनी स्पॉन्जी फ्लफ़ी घर के चीज़ों से बनेगी और कोई केमिकल नहीं, बिना केमिकल की बनने वाली है और मैं घर में हमेशा बिना केमिकल की ही बनाती हूँ। तो आखिरी तक बने रहिएगा तब आसानी से घर में ही ब्रेड बना सकते हैं। आजकल बाहर के बहुत से कम लोग खाना पसंद कर रहे हैं और ना खाए तो ज़्यादा अच्छा रहता है, घर में ही बनाए सबसे बेस्ट। तो देखिए मैं स्लाइस कट करके ऐसे रख दूँगी और ये रूम टेम्परेचर पर चार दिन आराम से रहता है, फ्रिज में छः से सात दिन रह जाता है ये ब्रेड। मैंने Maida का भी ब्रेड दिखा दिया, ये आटा का ब्रेड है। मैंने बहुत तरीके से ब्रेड दिखाया, लादी पाव दिखाया, बर्गर बन दिखाया, पिज़्ज़ा बेस भी दिखा दिया है आप लोगों को। तो देखिए बाकी मैं पहले ना कभी बनाती थी तो सारा ड्राई चीज़ मैं एक ही में डाल देती थी, पर मैंने बोला कि चलो आज बहुत से न्यू व्यूअर है तो मैं आपके सामने दिखाती हूँ। तो सारा ड्राई चीज़ मैंने ले लिया और ये टीन है, मैं आज हाफ बनाऊँगी क्योंकि बड़े बड़े ब्रेड सब लोग नहीं बनाते और बड़े बड़े टीन भी सबके पास नहीं होता है, तो मैं हाफ क्वान्टिटी लूँगी और पंद्रह पीस का जो ब्रेड आता है ना मीडियम साइज़ का, वो बनाऊँगी। तो सारे ड्राई चीज़ देखिए, जित मैंने आटा ले लिया है, Maida ले लिया, शक्कर ले लिया यहाँ पे और नमक ले लिया, ये ईस्ट ले ली हूँ और तेल ले लूँगी। ये सारे चीज़ों को मैं छान लूँगी और छानने के बाद मैं इसमें डालूँगी तेल, इसे मिक्स करूँगी। छानने के ऊपर जो शक्कर आता है ना वो भी इसी में डाल दीजिए और मैं इसे गूंदूँगी अपने मशीन में, क्योंकि मैं बहुत से दो तीन बार मैंने हाथ से गूंद के दिखा दिया है। ये ब्राउन कलर है, जो मार्केट में वो लोग कलर डालते हैं वो ब्राउन कलर है। मैं घर में कभी भी कलर नहीं डालती, पर मैं आपको आज थोड़ा सा डाल के दिखाई दूंगी कि कलर डालने से अंतर क्या होता है। आप लाख कोशिश कर लेंगे ना तो पूरी मतलब पूरे केवल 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 आटे की ब्रेड वैसी फ्लफी बनी नहीं सकती है। जबकि मैंने आधा आटा लिया है, आधा Maida लिया है, ऐसे मैंने लिया है, दोनों हाफ हाफ मैंने लिया है। मार्केट में क्या होता है, सत्तर परसेंट Maida होता है तो तीस परसेंट आटा होता है, इतना याद रखिए। बाकी कलर होता है, एक कैरेमल कलर आता है या तो ब्राउन कलर डालिए, दो कलर आता है। ब्राउन कलर डालने से आपको लगता है ना कि पूरी आटा है, आटा पूरी नहीं होती है। कितना भी कोशिश करें वो लोग आधा भी नहीं डालते, हम तो आधा डाले हैं आटा, आप आधा डाल सकते हैं, आधा Maida डालिए तो ज़रूर बन जाएगी ब्रेड, बन के रेडी हो जाएगी आपकी। और यहाँ मैंने गुनगुना पानी ले ली हूँ, थोड़े थोड़े मैं डालूंगी। आपको पता है, पुराने व्यूअर को पता है कि सारा बेकिंग के आइटम का मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख देती हूँ मेजरमेंट, आप जाके वहाँ से देख लेना। मैं आप लोग के खातिर यहाँ दो बूंद डाल रही हूँ ब्राउन कलर, नहीं तो मैं घर में ब्राउन कलर या कोई भी कलर इस्तेमाल नहीं करती। खासकर वीडियो पर डालना हो, बताना हो, दिखाना हो क्लास में तो मैं कलर डालती हूँ, नहीं तो घर में नहीं करती हूँ। कभी कल चल जाता है, दस दिन पंद्रह दिन पे कलर डाल के घर में बनाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन रोज़ रोज़ हमेशा ज़्यादा कलर खाना अच्छी बात नहीं है। तो थोड़ा सा कलर डालने से ना देखिए किसी ब्राउन कलर आ गई, इसमें बिल्कुल आपको नहीं पता चलेगा कि इसमें आधा Maida भी है। मैंने क्या किया, स्टील का मेरा काउंटर है, हमेशा मैं ब्रेड ऐसे ही बनाती हूँ। मैंने मशीन में गूंद लिया, इसके बाद मैं काउंटर पर रख दूँगी और दो मिनट हाथ से भी काउंटर पर अच्छे से गूंद लूँगी। मैंने ब्रेड लादी पाव बर्गर बन जितना मैंने दिखाया है ना, सेम ब्रेड अब बेकरी का आइटम गूंदने का यही तरीका होता है, ऐसे ही आपको गूंदना है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल पर जाके बेकरी में कुछ भी देखना हो ना, ब्रेड है, लादी पाव है, बर्गर बन है, पिज़्ज़ा बेस से आप जाके देख सकते हैं। तो देखिए मैं पूरी टेस्टिंग करना, ग्लूटन कैसे होता है, कैसे फॉर्म होता है, कैसे इसे मसलना है, कैसे गूंदना है, हाथ से कैसे गूंदना है, मशीन से कैसे गूंदना, सब मैंने सिखाया है। तो पुराने व्यूअर को पता है कि कैसे गूंदना है। तो किसी की कमेंट थी, अगर आपको लादी पाव भी सीखना है आटे में तो मैं वो भी ला दूँगी, किसी दिन देखती हूँ। तो ये देखिए मैं बना ली। और खासकर मैं बच्चों को अब तो स्कूल खोलने वाला, लंच के लिए पहले से बना के मैं ये रख लेती हूँ ब्रेड। तो मैं सब इसी बर्तन में डाल दूँगी फूलने के लिए। अब जब ये डबल हो जाएगा ना तब मैं आपको दिखाऊंगी। तो ये लगभग डबल हो गया है क्योंकि अभी गर्मी की मौसम चल रही है, बहुत जल्दी डबल हो जाएगी। ये जो ब्रेड बनेगी ना तो पंद्रह पीस की बनेगी, छोटी साइज़ की पंद्रह पीस की ब्रेड आती है ना, वही ब्रेड बनेगी। तो मैंने दो टीन में दिखा है, एक बड़ा सा सैंडविच वाला टीन में मैंने भी ब्रेड दिखा दिया है, Maida वाला, और ये आटे वाले में छोटे में बना कर दिखाती हूँ। ऐसे पेपर कट करके चारों तरफ से लगा दीजिए। उन लोग का बेकरी का टीन क्या होता है ना, वो इतना ना बेक होता है, रोज़ को पूरी घिस जाती है, तो उन लोग को पेपर लगाने की ज़रूरत नहीं होती, बस तेल लगाते हो जाते हैं। अगर आप पहली बार बना रहे हैं, आपका टीन पुराना नहीं है तो आप पेपर लगा के करिए, नहीं तो चिपक जाता है ना तो फिर वो निकलता नहीं है, मोल्ड में से कभी भी ब्रेड बाहर नहीं आएगा। मैं बोलूँगी आप पेपर लगा लिए, मैंने पार्चमेंट पेपर लगा लिया है, उसे साइड में रख दी। अब क्या करूँगी, जो मेरा फूल गया था काउंटर पर मैं इसे डाल दूँगी। एक बार थोड़ा सा तेल डाल के ही हमेशा करिए। और मेरा आपसे यही रिक्वेस्ट है कि मैं आप लोगों के हर डिमांड पूरा करती हूँ, तो प्लीज़ प्लीज़ मेरी वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लोगों तक पहुँचाइए, ताकि बहुत लोगों को जानकारी हो, घर में ही बनाएं। बेकरी की चीज़ घर में आसानी से बना सकते हैं, बाहर से लाने से अच्छा है, क्योंकि बहुत सी चीज़ों में आजकल कलर चल रही है, कलर डाला जाता है दुकानों पे बेकरी की चीज़ों में, तो इससे अच्छा है कि आप घर में बनाएं, आपकी मर्ज़ी से बनाएं जैसे आपको बनाना है। मैं इसे टीन में डाल दूंगी, सेट कर दूंगी और टीन में डालने के बाद क्या करूंगी, इसे फूलने रख दूंगी। ये जब डबल हो जाएगा ना तो मैं ओटीजी को प्री हीट पर लगा दूंगी, 180 डिग्री पे मैं लगा दूंगी। 10 मिनट के लिए प्री हीट हो जाएगा। उसके बाद 45 से 50 मिनट इसकी टाइमिंग होगी, 45 से 50 मिनट कम से कम बेक होने के लिए ओटीजी में। अगर आपके पास बहुत बड़ा बर्तन है, भगोना है, कढ़ाई है, तो आप गैस पे बना सकते हैं, पर छोटी टीन जाएगी, बड़ी वाली टीन नहीं जाएगी। अगर आपको बड़ा ब्रेड बनाना है आटे का, मतलब 15 पीस की जगह 30 पीस वाला बनाना है, बड़े साइज का टीन है, डबल बनाना, तो सारी क्वांटिटी मेजरमेंट को आपको डबल कर देना है। देखिए मैंने आधा फिल कर दिया है, ये फूल के डबल हो जाएगा, तो मैं बेक करने के लिए रखूँगी, पर ध्यान रहे बहुत ज़्यादा भी नहीं फूलना चाहिए। तो मैं इसे ढक दूँगी, ढकने के बाद रख दूँगी। तो जैसे मैं इसे सेट कर दी, ऊपर से थोड़ा सा तेल लगा दीजिए, तेल लगाने से मुलायम रहेगा, सॉफ्ट रहेगा। फिर तावल से ढक के मैं इसे छोड़ दूँगी। तो तावल से ढक के मैंने छोड़ दिया, देखिए डबल हो गया ना, फूल गया। अब मैं इसे बेक करने को डालूंगी। तो मेरा बेक होके भी आ गया है, इतनी अच्छी फूल गई है।
जैसे बेक होके बाहर आता है गरम गरम, तुरंत आपको बटर या तेल, पर घर में खाना रहता है तो मैं बटर ज़्यादा प्रेफर करती हूँ, बटर लगाया करो सबसे अच्छा रहेगा। तो कम से कम एक चम्मच अच्छा खासा बटर लगा दीजिए। और जब ये ठंडा हो जाए, ज़्यादा देर ठंडा भी नहीं, ज़्यादा देर ठंडा होने से क्या होता है ना, मैं थोड़ा ज़्यादा छोड़ दी थी, किसी काम में बिजी हो गई थी, तो पानी छोड़ देता है। जो पानी छोड़ देता है ना तो साइड में ब्रेड चिपक जाता है। तो बस पाँच से दस मिनट उसके बाद कूलिंग रेक पर रख दीजिए, दोनों तरफ से हवा जाएगा ना तो अच्छे से पूरी एकदम ठंडा हो जाएगी, पूरी ठंडा हो जाएगी, तब जाके इस ब्रेड की स्लाइस करेंगे। तो देखिए मैं इसे रख दी, अब मैं इसे ठंडा करूँगी। ठंडा करने के बाद मैंने एक बड़ा सा बोर्ड ले लिया। इसके बाद ब्रेड नाइफ आती है, तो ब्रेड नाइफ आप ले लेना और ब्रेड नाइफ से कट करना। तो मैं आपके सामने से कट करके दिखा रही हूँ, मेरा हाथ उल्टा चलता है तो मैं उस तरफ से भी कट करके दिखाऊंगी। ये ब्रेड रूम टेम्परेचर पर चार दिन रहेगा, फ्रिज में छः से सात दिन आराम से रहेगा। और जो भी बनाना है बना सकते हैं। मेरे बच्चे तो कुछ नहीं करते, इसे तवे पे सेक के थोड़ी सी बटर जिम लगा के खा लेते हैं। वो भी नहीं है तो इसमें थोड़ा सा आजकल चॉकलेट मिलता है, लोग जो चॉकलेट लगा के खा लेते हैं। इसे सैंडविच बना लीजिए और इतनी अच्छी फटाफट बन के आपकी ब्रेड रेडी हो गई है। तो चलिए कमेंट बॉक्स में जाइए और कमेंट करके सब लोग कमेंट करिए कि मेरी ब्रेड ये कैसी लगी, मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी, अगला रेसिपी क्या देखना है। तो देखिए मेरे टोटल मैंने पीस गिना था, पंद्रह पीस बन के रेडी हो गई। तो चलिए फ्रेंड, फिर कल मिलते हैं नई रेसिपी नई वीडियो के साथ।